नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sameer Pathshala में। दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Nissim Ezekiel की Biography और इनके वर्क्स को। दोस्तों Nissim Ezekiel जो हैं ये एक इंडियन राइटर हैं और इन्हें भारतीय इंग्लिश पोएट्री के फादर भी कहा जाता है, मतलब इंडियन इंग्लिश पोएट्री के फादर इन्हें कहा जाता है। इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन देने वाला हूं Nissim Ezekiel के बारे में और लास्ट में वीडियो के आपको कुछ ऐसे पॉइंट बताऊंगा जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहें। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इनके बर्थ की। इनका बर्थ हुआ था दोस्तों 16 दिसंबर 1924 को। देखिए दोस्तों ये एक इंग्लिश पोएट हैं और father of Indian English poetry भी कहे जाते हैं। तो कभी-कभी लोगों को ये कंफ्यूजन होता है कि 1924 जो है इनकी डेट ऑफ डेथ है, ठीक है, मतलब ईयर जो है वो 1924 इनकी डेथ की ईयर है। नहीं, 1924 में Nissim Ezekiel का क्या हुआ था दोस्तों, बर्थ हुआ था। कहां पर? बॉम्बे में हुआ था, जिसे आज हम मुंबई के नाम से जानते हैं, जो महाराष्ट्र में है और महाराष्ट्र इंडिया में है। बर्थ की इंफॉर्मेशन दोस्तों क्लियर होंगी। इनके पेरेंट्स की बात करते हैं। इनके फादर का नाम जो था वो था दोस्तों मोसेस Ezekiel, ये इनके फादर का नाम है। स्पाउस की बात करते हैं दोस्तों, डेसी जैकब के साथ इन्होंने अपनी शादी की थी। कब की थी दोस्तों? 1952 में इन्होंने इनके साथ शादी की थी। ऑक्यूपेशन की बात करें, मैं आपको हर वीडियो में दोस्तों ये बताता हूं कि किसी भी राइटर के बारे में आपको ये पता होना चाहिए कि ये किस सेंचुरी से और किस एज से बिलोंग करता है। तो दोस्तों Nissim Ezekiel जो हैं वो ट्वेंटियथ सेंचुरी से दोस्तों बिलोंग करते हैं। यहां पर ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, आपको दोस्तों ध्यान से सुननी है। और ये एक जूइश पोएट हैं, ठीक है। एग्जाम में एक नहीं दो नहीं कई बार ऐसा पूछा जा चुका है कि जूइश पोएट कौन है, तो आपको Nissim Ezekiel इसका आंसर देना है। ये एक प्लेराइट भी हैं, आर्ट क्रिटिक भी हैं और एडिटर भी ये रहे हैं, ठीक है। इनकी जो डेथ हुई है दोस्तों 9 जनवरी 2004 में हुई है, मात्र 16 साल पहले ही दोस्तों इनकी डेथ हुई है। इनकी जो एज थी जब इनकी डेथ हुई थी ये 79 इयर्स के थे और मुंबई में ही इनकी डेथ हुई थी, ठीक है। इनका जन्म भी मुंबई में हुआ, इनकी डेथ भी मुंबई में हुई थी। बढ़ते हैं दोस्तों आगे, अब सारी चीजें हम पॉइंट वाइज जान लेते हैं इनके बारे में। His father was a professor of botany at Wilson College. इनके पिताजी जो थे वो एक प्रोफेसर थे, कहां पर? विल्सन कॉलेज में थे। विल्सन कॉलेज ये याद रखना है आपको, कहां पर इनके फादर जो थे वो प्रोफेसर थे विल्सन कॉलेज में, और ये इनका सब्जेक्ट है।
जहां तक दोस्तों प्रोफेसर की बात है, Nissim Ezekiel भी एक इंग्लिश प्रोफेसर थे। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो Nissim Ezekiel थे उनके बारे में कि who was the English professor at university, ठीक है, तो आपको Nissim Ezekiel इसका आंसर देना है। इनकी मदर जो थी वो क्या थी, स्कूल में प्रिंसिपल थी, ये इनका अपना स्कूल था। ये बिलोंग करते थे दोस्तों मराठी फैमिली से। जो मैंने आपको अभी पिछली स्लाइड पर बताया कि ये जूइश कम्युनिटी से दोस्तों बिलोंग करते थे, जिसे हम बैनी इजराइल भी कहते हैं। ये दोनों चीजें जूइश और बैनी इजराइल, ये दोनों चीजें दोस्तों आपको ध्यान रखनी है। ये किसके बारे में पूछा जाता है, Nissim Ezekiel के बारे में पूछा जाता है। Nissim Ezekiel को दोस्तों father of Indian English poetry भी कहा जाता है, मतलब इंडियन इंग्लिश पोएट्री के इन्हें फादर भी कहा जाता है। Ezekiel ने अपनी ग्रेजुएशन की डिग्री ली थी कब, 1947 में। 1947 में दोस्तों जब हमारा देश आजाद हुआ था तब इन्होंने ग्रेजुएशन कर लिया था। इसके बाद दोस्तों 1948 में Nissim Ezekiel इंग्लैंड चले गए थे। क्यों चले गए थे? फर्दर स्टडीज के लिए ये इंग्लैंड चले गए थे, ठीक है। क्या इन्होंने पढ़ा था वहां पर जाकर? फिलोसफी पढ़ी थी। कहां पर? लंदन में जाकर पढ़ी थी। वहां पर ये तकरीबन साढ़े तीन साल तक रुके। I hope ये सारी चीजें अभी तक आपको क्लियर हैं। अब बात करते हैं इनकी शादी की, कि इन्होंने शादी कब और किसके साथ की। इन्होंने अपनी शादी डेजी जैकब के साथ की थी। कब की थी दोस्तों? उन्नीस सौ बावन में की थी। इन्होंने अपनी शादी कब की थी? उन्नीस सौ बावन में की थी। और इसी साल इनका एक बहुत ही बेहतरीन पोएट्री कलेक्शन आया। इनका फर्स्ट पोएट्री कलेक्शन कब आया दोस्तों? उन्नीस सौ बावन में आया। उन्नीस सौ बावन में इनका पोएट्री कलेक्शन आया जिसका नाम था ए टाइम टू चेंज। ये दोस्तों बहुत ही फेमस पोएट्री कलेक्शन रहा Nissim Ezekiel की लाइफ में। और दोस्तों इसे पब्लिश कराया गया था फॉर्च्यून प्रेस के द्वारा। ये कहाँ की थी दोस्तों? लंदन की थी, ठीक है। इस प्रेस जो थी ये लंदन की प्रेस थी। टाइटल का नाम आपको रखना है याद, ए टाइम टू चेंज है, जो आया था उन्नीस सौ बावन में। अब मैं आपको इस टाइटल जो है इस कलेक्शन के बारे में, ए टाइम टू चेंज के बारे में थोड़ी एडिशनल इंफॉर्मेशन दे देता हूं, क्योंकि एडिशनल इंफॉर्मेशन हमारे पास होना जरूरी है। जब हमारे पास ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन होगी तो हम तभी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो एग्जाम में आते हैं वो आसानी के साथ दोस्तों सोल्व कर सकते हैं। इसलिए जितनी ज्यादा आप डिटेल में चीजों को जानोगे उतना ही ज्यादा आपका फायदा होगा और इतनी ही ज्यादा आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हो। ये कलेक्शन जो आया है दोस्तों उन्नीस सौ में आया है। ठीक है, Nissim Ezekiel का ये फर्स्ट पोएट्री कलेक्शन है। ठीक, इस पोएट्री के कलेक्शन के अंदर हमें Nissim Ezekiel का पोटेंशियल देखने के लिए मिलता है, कैलिबर देखने के लिए मिलता है और उससे पता चलता है कि ये फ्यूचर में बहुत ही धांसू, बहुत ही बढ़िया पोएट बनने वाले हैं। इसमें हमें पता चलता है कि Nissim Ezekiel के अंदर वो सारी की सारी क्वालिटी हैं जो एक पोएट के अंदर होनी चाहिए। इस कलेक्शन के अंदर Nissim Ezekiel जो है एम्फेसिस करते हैं, मतलब जोर देते हैं अपनी पोएट्री में। इस कलेक्शन के अंदर बहुत सारी पोएम्स हैं, उनके अंदर पोएम्स के अंदर ये जोर देते हैं किस बात के ऊपर दोस्तों, लव एंड मैरिज की बात ये करते हैं। ठीक, I hope ये सारी चीजें आपको समझ में आई होंगी। बढ़ते हैं आगे। इनका एक और पोएट्री कलेक्शन आया था दोस्तों जिसका नाम है 60 पोएम्स। इस ये आया था दोस्तों उन्नीस सौ तिरपन में। 60 पोएम्स जो है उन्नीस सौ तिरपन में पोएट्री कलेक्शन आया है। 60 पोएम्स जो है Nissim Ezekiel का सेकंड पोएट्री कलेक्शन है। ए टाइम टू चेंज जो है इनका फर्स्ट पोएट्री कलेक्शन हो गया जो आया था उन्नीस सौ बावन में। सेकंड पोएट्री कलेक्शन है इनका 60 पोएम्स जो आया है 1953 में। ठीक है, इस पोएम के, इस कलेक्शन के अंदर जो Nissim Ezekiel का जो पोटेंशियल है दोस्तों वो हमें कहीं भी देखने के लिए नहीं मिलता है। मतलब जो पोटेंशियल इन्होंने अपने फर्स्ट पोएट्री कलेक्शन में दिखाया था, इस कलेक्शन के अंदर 60 पोएम्स कलेक्शन के अंदर इनका जो पोटेंशियल है वो हमें देखने के लिए नहीं मिलता है। इन्होंने इस कलेक्शन के अंदर जो है अपनी चीजें दोस्तों कॉमन ऑब्जेक्ट एंड सिचुएशन ऐसी चीजों को नहीं लिया है, आउट रखा है, बाहर रखा है। ठीक है, इनके जो पोएट्री कलेक्शन है इस कलेक्शन के अंदर हमें ज्यादातर दोस्तों फिजिकल रिलेशनशिप या फिर सेक्स की जो बातें हैं वो फ्रैंकली करते हुए Nissim Ezekiel दिखते हैं। ठीक, एग्जैक्ट नेम जो कि इनका एक और पोएट्री कलेक्शन है, ठीक है, एग्जैक्ट नेम है, द एग्जैक्ट नेम 1965 में आया था। इस कलेक्शन के अंदर दोस्तों 20 पोएम्स हैं। ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि 1965 में जो कलेक्शन आया था Nissim Ezekiel का जिसका नाम था द एग्जैक्ट नेम, इसके अंदर कितनी पोएम्स थी, तो इसमें आपको आंसर देना है दोस्तों 20 पोएम्स थी। ये इसीलिए मैंने आपके सामने बोल्ड कर दिया है। This collection has some finest poem. इस कलेक्शन में दोस्तों Nissim Ezekiel की कुछ बढ़िया पोएम थी। He Is now an authentic voice of India. इस कलेक्शन के बाद दोस्तों, इससे पहले भी इनके बहुत सारे कलेक्शन आ चुके हैं। इस कलेक्शन में दोस्तों पता चलता है कि ये ऑथेंटिक वॉइस हैं, मतलब इंडिया के फेम जाने माने राइटर हैं। इसके बाद इनकी पहचान दोस्तों बन गई थी। He knows how to use human situation for poetic purpose. ये अच्छी तरह से जानते हैं कि किस तरह से दोस्तों इंसानों की जो सिचुएशन है उसको अपने पोएटिक वर्क में कैसे इस्तेमाल किया जाए। इनके वर्क्स के अंदर हमें क्या देखने के लिए मिलता है दोस्तों, साइकोलॉजिकल टच मिलता है इनकी Poems के अंदर, जिसमें वो सर्च करते हैं कि क्या कारण है इंसान के अकेला रहने का। ठीक है, इस कलेक्शन के अंदर, द एग्जैक्ट कलेक्शन के अंदर, द एग्जैक्ट नेम जो कलेक्शन है इनका 1965 में आया था, उसके अंदर एक बहुत ही बढ़िया पोएम है दोस्तों जिसका नाम है the night of the scorpion. ये मेरी अपनी भी एक फेवरेट पोएम है जिसे मैं बहुत ज्यादा पसंद करता हूं दोस्तों। और इसमें जब आप पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि इंडियन मेंटेलिटी के हिसाब से ही ये पोएम जो है लिखी गई है। ठीक है, बहुत ही बढ़िया पोएम है, मैं आपको इसे डेफिनेटली दोस्तों पढ़ाऊंगा। ठीक, तो क्वेश्चन एग्जाम में इस तरह का भी आता है कि जो नाइट ऑफ स्कॉर्पियन है ये Nissim Ezekiel के किस पोएट्री कलेक्शन से ली गई है, तो आपको आंसर देना है द एग्जैक्ट नेम जो आया था 1965 में। अब इनके कुछ और पोएट्री कलेक्शंस हैं, मैं उन्हें ज्यादा डिटेल में तो आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन आपको उनके नाम जानना बहुत जरूरी है। ये सारे के सारे दोस्तों पोएट्री कलेक्शंस हैं जो Nissim Ezekiel ने लिखे थे। आपसे रिक्वेस्ट है आप इनका एक स्क्रीनशॉट ले लें या फिर इन्हें कहीं पर नोट डाउन कर लें ताकि आप इन्हें भूले ना। यदि भूल भी जाएं तो आप इन्हें रिवाइज कर सकते हैं। ठीक, ये आपके पोएट्री कलेक्शंस हैं Nissim Ezekiel के द्वारा लिखे गए। अब बात करते हैं दोस्तों 1974 की। 1974 में इन्हें इनवाइट किया गया था यूएस गवर्नमेंट के द्वारा। ठीक है, यूएस मतलब अमेरिका की गवर्नमेंट के द्वारा इन्हें इनवाइट किया गया था एज ए इंटरनेशनल विजिटर्स। वहां पर बहुत सारे इंटरनेशनल विजिटर्स प्रोग्राम हुआ था, वहां पर बहुत सारे लोगों को इनवाइट किया गया था, तो इंडिया से दोस्तों Nissim Ezekiel को इनवाइट किया गया था। ये किया गया था दोस्तों कब, 1974 में। अब बात करते हैं 1975 की। 1975 में दोस्तों ये ऑस्ट्रेलिया गए थे कल्चर अवार्ड विजिटर्स के लिए। ठीक, ये पॉइंट दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान से सुनना। Nissim Ezekiel को साहित्य एकेडमी अवार्ड भी दोस्तों दिया गया था। कब दिया गया था दोस्तों? 1983 में दिया गया था। I hope इसे आप नोट कर रहे होंगे या फिर इसका स्क्रीनशॉट तो आप जरूर ले लेना, क्योंकि ये एग्जाम में क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि Nissim Ezekiel को और साहित्य अकेडमी अवार्ड कब दिया गया था? तो इसका आंसर जो है वो 1983 है। और 1988 में, 1988 में इन्हें एक और अवार्ड दिया गया जिसका नाम है दोस्तों पद्मश्री अवार्ड। इन्हें ये अवार्ड भी दिया गया था। किसके द्वारा दोस्तों? इंडियन प्रेसिडेंट के द्वारा ये अवार्ड दिया गया था। I hope यहां तक सारी चीज की सारी चीजें क्लियर हैं। अब मैं आपको ये पॉइंट्स बताने जा रहा हूं जो एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहला पॉइंट है दोस्तों, इन्हें father of Indian English poetry या फिर वर्स कहा जाता है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। और इस स्लाइड पर मैं आपको जितनी भी चीजें दूं आप उसका स्क्रीनशॉट दोस्तों जरूर ले लीजिएगा। दूसरा है दोस्तों, Nissim Ezekiel belong to Jewish community known as the Bene Israel. तीसरा है दोस्तों, Nissim Ezekiel was a university professor of English. He was honoured with Sahitya Akademi Award in 1983। इन्हें कब दिया गया था दोस्तों? 1983 में साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया था। एक और अवार्ड से इन्हें सम्मानित किया गया था दोस्तों जिसका नाम है पद्मश्री अवार्ड। ये दिया गया था इन्हें 1988 में। इन्हें 1988 में एक और अवार्ड दिया गया जिसका नाम है पद्मश्री अवार्ड। Nissim Ezekiel ने दोस्तों एक अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी थी जिसे इन्होंने कहा था ए थाउजेंड फेलियर। इन्हें कहा था इन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी को जो इन्होंने ही लिखी थी उसे कहा था इन्होंने ए थाउजेंड फेलियर। ठीक है, I hope ये सारी चीजें आपको समझ में आई होंगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।